नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों आरपीएससी भी अब digilocker को सपोर्ट करने वाली है जल्दी। आपको पता होगा, अगर आप सीबीएसई का एग्ज़ाम देते हैं तो सीबीएस की सीबीएसई के एग्ज़ाम्स के तहत जो सीटेट की अगर हम टीचर्स लाइन की बात करें तो सीटीईटी यानी कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट की बात करें तो उसकी जो दोस्तों मार्कशीट होती है वो भी आपकी digilocker एक ऐप आता है, उस ऐप के अंदर लॉगिन करने के बाद उस ऐप में वो डॉक्यूमेंट रहता है। बहुत सारे लाइसेंस भी जो है अब सारे ऑनलाइन आने लग गए हैं, digilocker में ही आते हैं। तो digilocker is an app और उस ऐप के तहत अब आरपीएससी के भी जो है कागजात रह सकते हैं। दोस्तों देखिए क्या है ये पूरी जानकारी। राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी कि आरपीएससी अभ्यर्थियों के दस्तावेजों की जांच को और सरल और स्मार्ट बनाने की तैयारी में है। इसके तहत अभ्यर्थियों के दस्तावेजों के लिए digilocker बनाए जाएंगे। राज्य के सूचना और प्रौद्योगिकी विभाग सहित अन्य संस्थानों से बातचीत शुरू हो गई है। आयोग अध्यक्ष इस नवाचार को लेकर चर्चा में जुटे हैं। आयोग आरएएस एवं अधीनस्थ सेवा भर्ती परीक्षा सहित कॉलेज लेक्चरर, स्कूल लेक्चरर, अपने सेकंड ग्रेड भी जोड़ लीजिए, कृषि कारागार, चिकित्सा शिक्षा, तकनीकी शिक्षा, कनिष्ठ लिपिक, लैब टेक्नीशियन, कनिष्ठ लेखाकार और अन्य प्रतियोगी परीक्षाएं करवाता है। इनके लिए अभ्यर्थी ऑनलाइन फॉर्म भर के फीस जमा कराते हैं। प्रचलित व्यवस्था में सफल अभ्यर्थियों के दस्तावेजों की जांच साक्षात्कार अथवा काउंसलिंग में मैन्युअली होती है। इसके लिए अभ्यर्थियों को मूल दस्तावेज और इनकी एक फोटोकॉपी लानी पड़ती है, जो कि हम सब जानते हैं, जो भी सरकारी नौकर है उनको पता है। अब दोस्तों इसमें आगे क्या होगा कि ये जो ई वेरिफिकेशन digilocker होगा, इसका ई वेरिफिकेशन हो सकता है, मतलब ऑनलाइन ही सारा कार्य होगा, ऑफलाइन आपको सारे कागज़ बार बार ले जाने की ज़रूरत नहीं है। आयोग अभ्यर्थियों का digilocker अथवा ई वॉलेट तैयार करने की योजना बना रहा है। आयोग अध्यक्ष डॉक्टर भूपेंद्र यादव ने सूचना प्रौद्योगिकी विभाग यानी कि जो आईटी सेक्टर है उसके सहित विभिन्न संस्थानों से चर्चा शुरू की है। प्रत्येक वॉलेट में अभ्यर्थियों द्वारा अर्जित अंक, परीक्षा और शैक्षिक दस्तावेज जो होंगे उसके साथ साथ ई प्रारूप में अवेलेबल रहेंगे ये सारी चीज़ें, तो आप ऑनलाइन देख सकते हो। वॉलेट में दस्तावेजों के डिजिटलाइजेशन के बाद आयोग और अभ्यर्थियों को फ़ायदा होगा। कई बार अभ्यर्थियों के कागजात गुम हो जाते हैं तो वो उसमें नहीं होंगे, क्योंकि आपके पास आपके फ़ोन नंबर होंगे, तो अगर आप पासवर्ड भूल भी जाते हो तो उसको वापस रिट्राइव कर सकते हो, उसको वापस फॉरगेट पासवर्ड करके वापस रीसेट कर सकते हो। तो ये चांस रहेगा, तो कागज़ गुमेंगे नहीं, कागज़ खोने का कोई डर नहीं है, कागज़ों के जलने का कोई डर नहीं है, कागज़ों के चोरी होने का डर नहीं है, तो ये सारी चीज़ें वहाँ सेफ रहेंगी। आयोग को अभ्यर्थियों से सर्टिफिकेट और अंक तालिका बार बार नहीं मंगाने पड़ेंगे। इन दस्तावेजों का ई वेरिफिकेशन भी हो सकता है ऑनलाइन, क्यों सारे वो नंबर से होता है, एप्लीकेशन नंबर, रोल नंबर से, तो वो सारा ऑनलाइन हो जाएगा। आयोग ने साल 2004-5 में दोस्तों एक वन टाइम रजिस्ट्रेशन की योजना भी बनाई थी। तत्कालीन सचिव रमेश कुमार जैन ने इसका प्रारूप बनाया था। अभ्यर्थियों का पंजीकरण करके एक विशिष्ट नंबर यूनिक आवंटन किया जाता था। इससे अभ्यर्थी को प्रतियोगी परीक्षाओं का आवेदन शुल्क देकर विशिष्ट नंबर भरना होता था। इससे आयोग को पंजीकृत अभ्यर्थी का डाटा जो है मिलने में आसानी होती थी। साथ ही अभ्यर्थियों को बार बार दस्तावेज भेजने की परेशानी से भी छुटकारा मिलता, क्योंकि हर अभ्यर्थी का वो विशिष्ट जो नंबर था, यूनिक आईडी आइडेंटिफिकेशन, उससे पता चल जाता।
अब दोस्तों आयोग और अभ्यर्थियों को क्या इससे फ़ायदा हो सकता है ये देखते हैं ज़रा। आयोग अभ्यर्थियों को इससे ये फ़ायदा है कि सबसे पहले सुरक्षित रहेंगे अभ्यर्थियों के जो कागजात हैं, दस्तावेज हैं, डॉक्यूमेंट्स वो सेफ रहेंगे। लाने ले जाने के दौरान दस्तावेज खोने या फटने का खतरा नहीं रहेगा। पेपरलेस प्रणाली की तरह बढ़ सकेगा आयोग, तो पेपरलेस होगा सारा, तो पेड़ नहीं काटने पड़ेंगे, ये भी अच्छी बात। तो ये पूरा इकोसिस्टम के लिए अच्छा रहेगा, पर्यावरण के लिए बढ़िया रहेगा। भर्ती परीक्षाओं नियुक्तियों के दौरान दस्तावेजों का सत्यापन आसान हो जाएगा, क्योंकि सारा सब कुछ एक ही जगह होगा, तो पूरा वो सर्टिफाइड सर्टिफिकेट्स वगैरह, जो मार्कशीट वगैरह, वो सारा सब कुछ ओरिजिनल ही वहाँ पे जो है अपलोडेड होगा, तो वो आसानी से मिल भी जाएगा। और यूनिक कोड से अभ्यर्थी खोल सकेंगे digilocker, तो यूनिक कोड वगैरह जैसा वो सिस्टम आरपीएससी रखना चाहे। अब केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय अकादमिक संग्रहण केंद्र यानी कि नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी यानी कि दोस्तों योजना के तहत सभी संस्थानों को शैक्षिक दस्तावेजों का डिजिटल डाटा बैंक तैयार करने को कहा है। इससे विद्यार्थियों की स्नातक और स्नातकोत्तर यानी कि बी एम ए और अन्य पाठ्यक्रमों की जो डिग्री है, डिप्लोमा है, अंक तालिका है, प्रमाण पत्र और अन्य दस्तावेज जो है वो डिजिटल रूप में 24 घंटे ऑनलाइन उपलब्ध रहते हैं, सुरक्षित भी रहते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी अपडेट जो आरपीएससी भी अब digilocker की तरफ बढ़ रहा है उसके बारे में। अब इस पे जो आयोग के अध्यक्ष हैं अपने आरपीएससी के, वो क्या कह रहे हैं, डॉक्टर भूपेंद्र यादव। आयोग को धीरे धीरे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लाने की योजना चल रही है। अभी digilocker पर चर्चा शुरू है, इससे आयोग और अभ्यर्थियों को सुविधाएं डेफिनेटली होने वाली हैं। बाकी दोस्तों अपने आरपीएससी से संबंधित कोई भी अपडेट आती है एग्जाम से संबंधित, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड हो, आरएस हो, सेकंड ग्रेड हो या एनी ऑफ एल्स जो एग्जाम्स होते हैं वो हो, तो दोस्तों आपको यहाँ पे अपडेट मिलती रहेगी समय टाइम टू टाइम। और असिस्टेंट प्रोफेसर पे तो हम नज़र बनाए हुए ही हैं कि क्या एग्ज़ाम डेट के आगे होने के चांसेस हैं अथवा नहीं है, या फिर उसकी क्या कहानी है। हालांकि आगे होने के चांसेस तो अब बिल्कुल बहुत ही कम है, क्योंकि आयोग सचिव का भी जो है बयान आया था कुछ दिन पहले कि टाइम पे ही एग्ज़ाम्स होंगे, तो अभ्यर्थी अपनी तैयारी में बिल्कुल लगे रहें। एक सेकंड में उनको बाहर निकल के देखने की ज़रूरत नहीं है कि चलो आगे हो जाएगा एग्ज़ाम। तो हमें जो लेटेस्ट हमारे पास जो ऑथेंटिक जानकारी वो ही कि एग्ज़ाम आगे नहीं होगा, तो उसके अकॉर्डिंग तैयारी करनी चाहिए। बाकी दोस्तों कोई भी अपडेट आती है तो वो इसी चैनल पे आपको वीडियो के माध्यम से अवेलेबल करवाता रहूँगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।